अजय कैंट ए ऐल्ट वो आफ्म हम लोग किरते बार है तो इन आव डिर्यूं आ सीधिक नहों तो डिस्कार यंवी के फिच्ब शर्म्हायग की आप स औरक करते तो इन आखार की हुई प्रदर का प्रदर का अपने रिलीशन होता है ठीक है अगी यह से आच बात करते हैं प्रादर एंड शंक नोगया ठीक है तो यह हमारे पास और जैसे आपके बात करें फ्रेंड का भी रिलेशन है आपके पास तो यह आपके पास देली लाइफ में तमाम प्रगार के रिलेशन आपने आप पर देखते हैं अब देखिए अगर हम बात करें इन रिलेशन की बात करें सब्सक्राइब हम यहां पर इस रिलेशन की बात कर और यहां पर हम देखते हैं कि आपके पास माले ये फादर्स नेम है ये है रमेश रमेश आपके पास फादर है ये हमारे पास फादर है और इनके जो सन है वो आपके पास है विक्रम तो रमेश यहां पर फादर है और इनके सन कौन है विक्रम तो हम अगर हम रमेश और विक्र लिखें हम और इस प्रकार से की बात कर रहे हैं इन रहें कंसे रिलेशन के साथ रिलेशन है वो हमारे पास कैसा है? चुकि इस relation की बात कर रहे हैं तो इनके साथ और इसको हम अगर father कह रहे हैं और इसको son कह रहे हैं तो रमेज का विक्रम के साथ जो relation है वो आपके पास कैसा है वो आपके पास relation है father का अब यहाँ पर भई अगर हम विक्रम की बात करें तो देखिए अगर हम विक्रम की बात करे और यहाँ पर फिर आप किस से relation देख रहा है फिर आप relation देख रहा है रमेश से बिक्रम को यहाँ पर देख रहा है और फिर आप relation किस से देख रहा है रमेश से तो अगर बिक्रम का रमेश के साथ relation आप देख रहा है तो इनके साथ जो relation होगा वो देखी आपके पास change हो जाए जो आपके पास आपके पास दिखिया और नियुक्त ऑर यहां पर आपके पास एक है और यहां पर आपके पास एक सब्सक्राइब पहले का दूसरे के साथ बो रिलेशन बनता है फादर का लेकिन कि अगर गर विक्रम और को मा विक्रम कर रहा है तो अगर यह मुथ होगा लेकिन कोई नहीं कि क्या सकते हैं कि विक्रम तो फी तो अगर आप इसको और में इस तरीके से रखें और इनके रिलेशन्स की बात करें तो जब आप सुनीता कामा महेश करेंगे सुनीता कामा महेश करेंगे और इसके रिलेशन्स की बात करेंगे तो यहां पर इनके साथ नहीं मिल पा रहा है यहां में सिमेट्री नहीं हो रही है पास कैसे अलग-अलग हो रहे हैं तो कभी भी आप इस तरीके से नहीं लेख पाएंगे कि आप इनके और को चेंज करते हैं और सेम लोगों कड्रिक रहे हैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा ठीक है अच्छा वैसे आपके पास mother and son में हैं लेकिन आप सपोस करें कि अगर हम यह अगर सुनीता की बात करें तो अगर इनमें हम डिलेशन देख रहे हैं माधी इस्टर का और Sonita का स्टर का, क्या लिखतें है और इता का धिकर कि कि औरthirds को हमारे पास स्टेशन यहां पर मिल जाएगा श्यचलople इसका मतलब यह जो रिलेशन है आपके पास इक्वल हो जाएगा और यह हमारे पास symmetry हो जाएगी ठीक है तो कुछ ऐसे होते हैं जिनमें symmetry हो सकती है कुछ एसे में symmetry नहीं होती है और यहां पर एक relation लिखा है friends का तो देखे friends के relation की बात करें तो इसकी भी symmetry नहीं होती है कारण यह है कि अगर मान लेंगे हम किसी भी कोई व्यक्ति है और उस व्यक्त को कहें कि अमुख व्यक्त की हमरा जो भी मारे सामने वाला जो फ्रेंड से हम कहें एक वो हमारा है लेकिन यह कोई आवश्यक नहीं है कि उधर से भी ऐसे हूँ ठीक है जब मिलेंगे बैठेंगे बाचीत होगी आपस में रिलेशन्स होंगे ऐसा आपके पास होता है तब जाकर कि वह सब्सक्राइब करते हैं लेकिन वह आपको कुछ नहीं समझता है ठीक है और उससे आपकी यूज़ करता है तो या को ज्रुप नहीं होता कि आप जिसको फ्रेंड्स के नहीं होतीं प्रैंश का महर्मेश हो क्या है है Cancer पार महेश है ये सद्सार की और अब अन्वेर के सांट्र एक ऊडर абhします और यह आत्वास रिलेशन कब एक्वल होंगे कब एक्वल नहीं होंगे इनको हमने डिस्स कर लिया आगे हम बात करते हैं अपने mathematics की बात करें तो mathematics में भी relations होते हैं तो चलिए mathematics में किस तरीक रिलेशन होते हैं में सब्सक्राइब करें बात करें तो हमारे पास क्या हो सकता है तो सब्सक्राइब हमने यहां पर लिखा हुआ है सब्सक्राइब यहां पर आपके पास बैर करे बलाद तो सब्सक्रा रहें हैं तो स्कूल नहीं कहेँ सब्सक्राइब Q कभी नहीं हो सकता है तो यह हमारे प positives personally इसकी सिमेट्री नहीं होती है इस रिलेशन के अंतरगर अब आगर हम बात करें एक कामा बी और इनको अगर आपके पास हो सकता है ठीक है तो जैसे अगर आगे लिखने तो हमारे पास बिल्कुल इसकी सिमेट्री हो जाएगी इसकी सिमेट्री होती है इसे बहुत सार रिलेशन आपके पास अब आगे पर एक आपके पास कैसे होगा वह डिपेंट करेंगा कि आपके पास कैसा है तो सब्सेट भी आपके पास कहीं पर समेंट्री होती है कहीं समें नहीं होती है यह सारी आपके रिलेशन में आती है तो चलिए यह बात करें तो क्या मतलब हुआ कि तो अब जो एलिमेंट्स लिखे जाते हैं कि इस तरीके से लिखे जाता है और यह आपके पास क्या लाता है क्या सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि कभी इनके और को चेंज नहीं कर सकते हैं अगर आप कहें कि एक कामा भी को भी कामा ही लिख सकते हैं तो ऐसा विल्खुल भी नहीं हुआ क्योंकि हमने देखा था कि relations में आपके पास क्या होता जब symmetry होती है तब ही हम इसको equal कह सकते हैं तो इसका मतलब यह हो गया होता जब कोई देखे है symmetry हो जाती है तो symmetry के लिए से suppose करें आपके पास A कामा B है और यह हमारे पास है C कामा D कोई दूसरी वैलिल है C कामा D तो अगर हम कह सकते हैं तो यह तभी possible होगा जब यह equal होगा C के और यह equal होगा D के corresponding elements अगर equal है तभी यह पास क्या हो सकता है तो इस A कामा B is equal to C कामा D तो इसका मतलब यह हो गया तो यह हमारे पास conditions है इनको आप यहां पर write down कर लीजएगा अभी आगे हम आपके पास बात करते हैं काटीशन प्रॉड़क्ट आफ ए सेट इसको आप देख लिए जिसका स्क्रीन सब्सक्राइब करेंगे काटीशन प्रॉड़क्ट आफ ए सेट्स को रिसर्स करते हैं तो चलिए काटीशन प्रॉड़क्ट आप ए सेट्स की बात करें तो क्या होता है अभी तक किसी सेट में अगर हम बात करें तो क्योंगी सेट में जो एलिमेंट्स लेते थे और उसमें आपके पास elements है यहां से आपके पास elements है या फिर किसी सेट का कोई elements है तो कोई की element आप कंस्टर करते हैं सब्सक्राइब आपने लॉजिक मेसेड़ परिस्तमाल गया था तो जब आप किसी सेट का कोई element कहने थे सब्सक्राइब आपके पास की एक सिंगल elements वाहसे हम करते हैं एक सब्सक्राइब लेकिन अब हम बात करते हैं कार्टीशियन प्रोड़क्ट आफ एसेट इसकी हम बात कर रहा है तो let A and B be two sets let A and B be two sets भाई अगर हमें जाएंगे A भी हमारे पास दो sets है और A भी में जितने भी possible ordered pair possible हो सके ए और B के जितने भी आपके पास ordered pair possible हो सके तो वो आपके पास कहलाता है कार्टीशियन प्रोड़क्ट और उसको रिनोट करते हैं जिससे A x B से ठीक है इसको रिनोट करते हैं A x B से रिनोट करते हैं और A x B आपके पास क्या होता है all possible values of ordered pair A and B तो चलिए A x B का मतलब होगा क्या मतलब होगा यारी इसमें जो elements होते हैं वो ordered pair type के होते हैं इसका मतलब ही होगा कि A x B is equal to A comma B such that A belongs to A and B belongs to B तो इस प्रकार से आपके पास क्या होते हैं काडिशन बार्ट में element होते हैं चलिए इसके आप एक्जाम्टर उसकी बात कर लें तो किस तरीके से कुछन यहां पर निकलते हैं अच्छा इसमें number of elements करते हैं यह भी देख लेते हैं अगर आप यहां पर कहें कि A में number of elements आपके पास हैं number of elements आपके पास हैं M ठीक है और B में हमारे पास number of elements हैं चलिए P Q में ले लेता है ठीक है? तो यह हमारे पास number of elements निकालने का तरीका है तो चलिए हम लोग देखते हैं इसका questions एक example ले लेते हैं Suppose that आपके पास A is equal to है A comma B and B is equal to हमारे पास है 1, 2, 3 और हम यहां से रिकालने जा रहे हैं A cross B तो चलिए A cross B के करम बात करें तो पहले आप A को रखेंगे, set A रख लिया और cross करके लख लिया, set में 1, 2, 3 और मैंने यह कहा है कि A cross B क्या होता है? ordered pair, जितने भी possible हो सकें आपके पास दोनों set के ordered pair जितने भी all possible values of ordered pair A and B वो कहलाता है partition product A cross B चीक है? ट्रॉस्पटेंगे इसको तो चलिए यहाँ पर partition product का आपके जो भी A, B के उसके possible value जितनी भी possible हो सकती है order pair की वो हम यहाँ पर find out करेंगे तो यहाँ पर हम दे सकते हैं अगर हम elements को निकाले हैं तो यहाँ पर देगी एक measurement दे सकते हैं कि अगर हम कहें A में number of elements P हैं, B में number of elements Q हैं तो एक रास B में number of elements होंगे P into Q So that will be A में हमारे पास क्या है A में number of elements 2 है B में elements कितने हैं, B में elements तीन आपके पास हैं, तो भाई 2 into 3 यानि आपके पास क्या हो जाएगा यहाँ पर एक रास जी में 6 elements हमारे पास मिलने चाहिए और elements कैसे मिलेंगे आपको ordered pair में ही लिखेंगे तो चलिए लेखते हैं, क्या क्या हो सकते हैं हमारे पास तो देखे, send के अंदर क्या होगा पहले इस A काम किसके साथ लेंगे, 1 के साथ यह हो जाएगा A, 1 ठीक है, A को 2 के साथ लिखेंगे तो यह हो जाएगा A, 2 ठीक है, A को 3 के साथ लिखेंगे, तो इसका order pair का होगा A, 3, A complete हो गया अब B वोठाइगे, तो देखे, B क्या हो जाएगा B, 1, B, 2 और यह हो जाएगा B, 3 यह देखे, 6 elements आपके पास मिलता है तो यह कहलाएगा A क्रास B अच्छा फिर हमारे पास दूसरा note क्या है त्यान रखेगा, इसमें कार्डिशन प्रोड़क्त में क्या होता है कि A क्रास B कोई ज़री नहीं होता कि B क्रास A के एक्क्वल हो ठीक है, यह कोई आपके पास आपके पास आपके पास आपके पास चेंज कर देंगा पास पास क्या है, और A हमारे पास कितना है, A हमारे पास है, A कमा B तो इसमें 3 elements, 3 elements, इसमें 2, 3 into 2, 6 तो elements हमारे पास वहीं मिलेंगे लेकिन हमारे पास जो value होगी, वो change होगी, यह तो इक्वल नहीं होगे चलिए, 1 को पहले A के साथ दिखेंगे यह जाएगा 1 कामा A, फिर B के साथ दिखेंगे 1 कामा B, फिर क्या होगा 2 कामा A, फिर क्या होगा 2 कामा B, फिर क्या होगा 3 कामा A, और फिर क्या होगा 3 कामा B तो आप देख सकते हैं कि दोनों ही value equal नहीं हो पा रही है अच्छा, एक question इसमें और arise होता है ज़रा ध्यान से देखिए, आपको यह कह देगा चि A क्रास B की value यह है और कहेगा A, B की value find दरो, तो ध्यान से देखो A हमारे पास A कामा B है, B हमारे पास 1, 2, 3 है जब A क्रास B निकाल रहे है, तो A क्रास B निकाल रहे है, तो लिख्ये देखिए लिख्या है, इसका मतलब B के पहले लिखे होंगे ठीक है तो बीख एलिमेंट कौन है अब इस तरीके से अगर हमारे पास कोई वैलू गिवन है तो हम उसका क्या निकाल सकते हैं उसके सेट का भी पता लगा सकते हैं कि उसमें सेट में आपके पास क्या क्या होंगे तो आगे हम लोग डिस्स करने वाले हैं आपकी exercise 2.1 को तो देखिए इसको देख लिए और हम लोग आगे कोशन को स्टार्ट करेंगे exercise 2.1 पिचलिए अपनी exercise को स्टार्ट करते हैं exercise 2.1 exercise 2.1 की बात करें तो पहला कोशन हमारे पास कुछ इस प्रतार से हैं exercise 2.1 कुशन नमर फर्स्ट is if x प्लस 3 प्लस 1 यस अपन 3 प्लस 1 कमा y-2 अपन 3 is equal to 5 बाइ 3 कमा 1 अपन 3 then find the value of x and y तो यहां पर आपको x की value find करनी है और हमारे पास y की value find करनी है और आप ध्यान से देखते हैं अभी मैंने कुशन मताया था कि अगर दो order pair आपके पास given हो और दोनों आपके पास equal हो तो उनके corresponding elements क्या होते हैं एक्वल होते हैं तो आप इसे corresponding equals को आप क्या करते comparing कर दिजिए तो s plus 3 plus 1 हमारे पास किसके equal होगा वही फर्स्ट elements के इसका first element यह है और इसका first element first component है 5 by 3 तो यह equal हो जाएगा 5 by 3 इसको आप solve करेंगे x by 3 is equal to 5 by 3 minus 1 और जो आप LCM ले लेंगे 3 LCM आएगा तो 5 minus 3 5 में 3 को minus करेंगे तो value आएगी 2 by 3 3 3 cancel out हो जाएगा तो value y की x is equal to 2 इसी तरीके से हम यहां पर देशिते हैं हमारा जो इसका आपके पास second component है वो हमारे पास है y minus 2 by 3 is equal to 1 by 3 फिर यहां से आप 2 by 3 को जब आप right side पर पेढ़ेंगे तो 1 by 3 और प्लस का 2 by 3 जब आप LCM ले लेंगे तो यहां पर जाएगा 3 और यहां पर जाएगा 1 plus 2 यह आएगा 3 by 3 cancel out हो गया then y is equal to value y की 1 तो यहां से value क्या निकल क्या आगी x की value 2 है और y की value 1 है तो इस तरीके से हमारे पास को इसको इसको लगा सकते हैं आगे हम research करेंगे question number second को now question number second is if the set has three elements if the set a has three elements यानि number of elements set a में कितने हैं three हैं आपके पास and the set b 3, 4, 5 और b set आपके पास given है b set given है 3, 4, 5 then find the number of elements in a cross b तो भाई इसमें number of elements पता है इसमे number of elements हमें कितने नजर आ रहा है count कर लीजे इसमें number of elements है 3 क्यों भाई तो आप से कहरा, find the number of elements in a cross b, यानि आपको निकालना है, a cross b में number of elements कितने होंगे, तो भाई ये हमारे पास number of elements na, और cross में क्या हो जाएगा, into में क्या हो जाएगा, nb, इसके multiply के equal हो जाएगे, ठीक है, तो हमारे पास क्या है, 3 into 3, यानि value i9, तो a cross b में कितने elements होंगे हमारे प now push number third is, if g is equal to, if g is equal to 7, 8, and h is equal to 5, 4, 2, then find the value of g cross h, find the value of g cross h, and also find h cross g, तो अभी माने देखे, कार्डिशन पॉड़क निकालना बता है था, तो सेम वैसे हमारे पास है, किस प्रकार से निकालेंगे, ठीक है, g cross h is equal to, set में 7, 8, पहले g को रखेंगे, cross, edge को रखेंगे, edge हमारे पास है 5, 4, 2, अब यहाँ पर जितने भी possible हो सेगे order pair, उतने हम यहाँ पर find up करेंगे, तो चलिए क्या क्या possible हो भाएंगे, पहले आप 7 को लिजे, और 7 का इन सभी के साथ order pair बनाएगे, तो 7 का 5 के साथ बन proportion, जिए का हरी, तो इतने पास order pair हो जाएगा, it, 5, फिर ख Brilliant। और रखेंगे, तो फिर हम हमारे पास है, 11,μάach 7, 8, तो इसमें हम यहाँ पर जितने भी possible order pair होंगे, उनको हम देखेंगे, कक्र feminine होता है, तो जब भी permanent पान Eineczne को उतना है और जो में इसभी essent ornaments yeES, वहाँ अभी औ लेने होंगे तो हम इसा एक कामा बी टाइब के बानता है ठीक है जैसे हमने अभी किसी सेट में जब लेट को कंस्टर किया था लॉजिक मेथड में तो आप यक्स बिलांग्स टुए ले रहे थे और यहां पर अगर लेंगे तो यक्स कामा वाई बिलांग्स टू एक रास बी होगा ओके खैल बहुत बात की बाते हैं आप यहां पर इसको देखें यह आपके पास क्या है अब इसका आपको लेना है तो पहले 5 का और प्यर निकालेंगे इसके साथ तो यह जाएगा 5 कामा 7 और फिर 8 के साथ लें यह जाएगा 4 कामा 7 और यह जाएगा 4 कामा 8 फिर आगे हम यहां पर देखनेंगे 2 कामा 7 और यह जाएगा 2 कामा 8 तो इस तरीके से आप और प्यर से और प्यर आपके निकाल लिए और यह हमारे पास का टिक्षर प्रॉडक्स आपके निकल आएगे ओके फिर इसकी बात है 4 is question number 4 हमारे पास कर रहा है state whether each of the following statements are true or false, चलिए आपको true or false के बारे में कह रहा है if the statement is false, rewrite the given statement correctly, मतलब अगर statement false है तो आपको correctly statement देना है और अगर true है तो कोई बाद नहीं देखे हमारे पास first number के हाँ पर कह रहा है यह P is equal to M comma N set में हमारे पास है and Q is equal to M comma N और आपके पास statement रहा है then P cross Q is equal to M comma N और यह हमारे पास है N comma N तो भाई सीरीज ही बात है तो यह हमारे पास कैसा देख रहा है false वही से में देख रहा है क्योंकि हमारे पास देखे पी में number of element 2 है Q में number of element 2 है तो फीक राच में number of element 4 होंगे और हमारे पास cable क्या है two elements भी यहां पर है two आपका order pair बना रहा है four order pair यहां पर बने चाहिए तो it is clear that it is a false it is clear that statement will be false statement is false तो statement यहां पर कैसा आपके पास false है अगर false है तो correct statement क्या होगा चलिए इसको देख लेते हैं correct क्या होगा तो बात करें तो पहले आफ लिखेंगे 7 अन कामा एंफिर किसेए न कामा एंभी यह आपके बनें आघे हमारे पास वास बनेगे इसका मतलब नंबर आफ एलमेंट्स होंगे आपके पास जिरो होंगे और बी पे नंबर आफ एलमेंट्स क्या हो जाएंगा जिरो तो यहां पर कह रहा है तो अगर आफने नंबर आफ एलमेंट्स निकालेंगे तो वह भी जीड हो जाएंगे इसका मतलब एक राजबी में आपके पास वैलू आएगी वह हमारे पास क्या होगे फाइव यहां पर आपके पास क्या है त्रू एस्ट्रू के लिए आपके पास कुछ नहीं करना है तो आ 1,2, 3rd number and B is equal to 3,4 यह हमारे पास value given है B is equal to 3,4 और फिर हमारे पास क्या रहा है A cross B intersection 5 हमारे पास क्या value क्या रहा है A cross B intersection 5 is equal to 5 आना चाहिए चलिए भाई देख लेते हैं तो जायसी बात हमारे पास B है और B का हमें किसके साथ intersection लेना 5 की साथ Intersection का मतलब यह है कि common elements हमें यहाँ पर लेने होते हैं तो चलिए अगर हम B intersection 5 की बात करें तो B intersection 5, B हमारे पास है 3,4 और 5 एक null set होदा जिसमें कोई भी element नहीं होते हैं तो भाई किसी भी आपके मारे set का null set के साथ जब आप intersection लेते हैं तो हमारे पास कोई भी common elements नहीं मिलता इसका मतलब क्या नहीं होएगी 5 है अब आपको यहाँ पर निकालने के लिए क्या निकालने के लिए क्या निकालने के लिए कि A क्रास B intersection 5 इस value को हमें निकालना यहां से निकालने के तो क्या होगा यहां से हमारे पास यह हमने ए लिख लिए और यहां पर क्रास प्रॉटक लेते हैं तो क्रास प्रॉटक यह आपको element चाहिए तब ही आप order pair find कर पाएंगे तो तो ए में तो elements है 1,2 लेकिन 5 ने हमारे पास कोई elements नहीं है तो इसका order pair पॉसिबल नहीं होगा तो क्या हो जाएगा नल से यह आएगा और वो क्या होगा 5 तो इसका मतलब यह हैं यह भी statement आपके पास क्या है true है तो यह हम लोग दिसेश करेंगे triple sir की बाद करेंगे triplet की सब्सक्राइब तो हमारे पास वैलू क्या होगी उसको नेस्ट वीडियो में डिसेश करेंगे ओके आज के लिए इतने रिप्स हैं थैंक्यू